आज का विषय है, क्या पशुपति व्रत में क्या छः के छः दीपक अगर शिवलिंग के समक्ष लग जाएं तो क्या व्रत, क्या पांचों के पांच व्रत खंडित हो जाएंगे, या फिर जिस व्रत में छः के छः दीपक शिवलिंग के समक्ष लगे हैं क्या एक ही व्रत खंडित होगा? देखिए दोस्तों, पशुपति व्रत में शाम की पूजा में छह दीपक जलाने का विधान है। पांच दीपक शिवलिंग के सामने और एक दीपक आप अपने घर के मुख्य द्वार के दाहिने हाथ की तरफ लगाना है। अगर गलती से छः के छः दीपक मंदिर में ही लग जाएं तो ऐसे में आप घबराएं ना, आप परेशान ना हो। आप सावधानी से छठा दीपक जलता हुआ उठाएं और अपने घर आके घर में प्रवेश होने से पहले उस दीपक को अपने घर के मुख्य द्वार के दाहिने हाथ की तरफ लाकर रख दें। अगर दीपक लंबी बाती का है तो उसका मुख अपने घर की ओर रखें। अगर बाती अगर दीपक गोल बाती का लगाया है तो उसका मुख खुद ब खुद ऊपर की ओर ही होगा। अगर उस दीपक को मंदिर से लाना ही भूल जाएं तो ऐसे में क्या करें? अगर आप मंदिर से छठा दीपक घर लाना भूल जाएं तो आप घर आकर अपने घर से नया दीपक लेकर भगवान शिव का ध्यान करते हुए और अपनी गलती की माफ़ी मांगते हुए दीपक जलाएं। ऐसा करने मात्र से भगवान आपके द्वारा जलाए छठे दीपक को स्वीकार करेंगे और आपकी मनोकामना शीघ्र अति शीघ्र पूर्ण करेंगे। भगवान तो भाव के भूखे हैं, इसलिए आप श्रद्धा भाव से छठे दीपक को जलाएं। ये नियम सिर्फ उन्हीं के लिए हैं जो गलती से छः के छः दीपक शिवलिंग के समक्ष जला देते हैं और छठा दीपक लगाना भूल जाते हैं। वैसे आप गलती से भी ये गलती ना करें। जैसे हमारे माता पिता अपने बच्चों की हर गलती को माफ़ करते हैं, इसी तरह भगवान भी हमारी गलती को माफ़ करते हैं और हमारी हर मनोकामना को पूर्ण करते हैं। भगवान तो हमारी श्रद्धा भाव देखते हैं। अगर आपके पास कोई सामग्री नहीं भी है तो आप मानसिक रूप से उस सामग्री को अर्पित करें, भगवान स्वीकार करेंगे। आपके द्वारा इस दीपक जलाने से आपका व्रत मान्य होगा, आपका कोई भी व्रत खंडित नहीं होगा। भगवान पर विश्वास रखें, भरोसा रखें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.